हेलो गाईज, वेलकम बैक टुगान माई योटूब चैनल, चैनल पने हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, अटल विहारी बाज़ पे मेडिकल निवर्सिटी बेस्सी नर्सिंग का अप्लिकेशन फार्म आ जुका है, जिन एश्टुएंट को यूपी से बेस्सी नर्सिं कामन नर्सिंग इंटरेंस एकजाम नाम से, C&AT नाम से इंटरेंस करवाती है, टल विहारी बाज़ पे मेडिकल नोसिटी, पूरे यूपी में, ब्यस्सी नर्सिंग के लिए, चाहे हो गवर्मेंट कालेज हो, चाहे प्राइबेट कालेज हो, अप्लिकेशन फार्म आज से फ इंटरेंस एकजाम में तीन बार उन्होंने चेंज किया होगा है, प्लेस आफ एकजाम जो आपका जो है, एकजाम जो है वो जाएगा, तो अप्लिकेशन फार्म की फीस वही राने वाली, जो पिछली साल अप्लिकेशन फार्म की फीस थी, वही अप्लिकेशन फार्म की फीस 24 से आज से इसका जो है अप्लिकेशन फार्म फिल होना इस्टार्ट होगा ये देखिए अप्लिकेशन फार्म के फीज है जनरल की OBC की फीज जो है वो है 3000 रूपए है HTSC PWD की फीज जो है वो है 2000 रूपए मिनिमम एज आपकी यहाँ पे 17 साल 31 दिसमबर 2024 के पहले कम्पलीट हो जानी चाहिए अप्लिकेशन फार्म फिल करने के लिए यानि कि अभी जो 2024 में 31 दिसमबर आएगा इधर आपकी एज 17 एयर कम्पलीट हो जानी चाहिए यह है eligibility criteria age की minimum qualification जो आपका होना चाहिए intermediate किसी भी बोर्ड से हो चाहिए CBSC बोर्ड हो ICSC बोर्ड हो या UP बोर्ड हो या other बोर्ड हो अगर other बोर्ड आपका होगा मान लीजे MP बोर्ड है राजस्तान बोर्ड है other state के आप student है तो आपको government college में sit नहीं मिलेगी private college में ही sit मिलेगी N.I.O.S. board के भी student apply कर सकते हैं यहाँ पे साफ साफ mention किया हुआ है जो है N.I.O.S. board के भी student apply कर सकते हैं बस compulsory है English इसके बाद जो आपकी certificate होनी चाहिए reservation policy होगा रहा है यहाँ पे apply की गई है दी गई तो cost certificate काफी जाद ही important हो जाती है validity of OBC का certificate जो है एक अपरेल 2024 के अंदर की होनी चाहिए यानि की एक अपरेल दो अपरेल तीन अपरेल चार अपरेल इधर की ही आपकी cost certificate होनी चाहिए EWS की भी जो certificate होगी वो 1 April, 2 April, 3 April, 4 April इधर की certificate होनी चाहिए अगर आपकी certificate 1 April के अंदर की नहीं है तो आपकी certificate वो unvalid मानी जाएगी आपकी category से certificate अगर आपकी ये नहीं है तो आपको sit नहीं मिलेगी इसलिए car certificate OBC के लिए तो बहुत important हो जाता है अगर आप OBC के candidate हैं तो car certificate अभी भी अपलाई कर दीजिए एक दो हफते में बन के चला आता है क्योंकि application farm की जो date है और भी जादा है और application farm में car certificate वगएरा नहीं लग रहा होगा तो इसके बाद instructions candidate for filling online application farm तो application farm के जो instructions हैं हलाकि साम को एक application farm proceed करके हम आपको बता देंगे admission to BSC nursing courses will be done through CNAT only तो आपको entrance exam ये देना ही देना पड़ेगा direct admission आपका जो है private college में भी नहीं होगा steps for filling application farm ये steps हैं जिसका use करके आप application farm fill कर सकते हैं और ये document लगेंगे हलाकि previous video जो हमने बनाया था उसमें बता दिया था कि कौन कौन से document वगेरा लगेंगे तो document कोई जादा नहीं लगते हैं इसके बाद कुछ important photo की ये size है आप देखेंगे ये है और correction window दुबारा open नहीं होती application farm एक ही बार में सही fill करेंगे हर साल student गलती करते हैं तो application farm एक ही बार में सही fill करेंगे correction window दुबारा open नहीं होती है इसलिए risk लेने का आप बिलकुल काम नहीं करेंगा application farm ज़्यादा गलती अगर पाया गया तो application farm आपका reject हो जाएगा दुबारा window नहीं खुलती है क्योंकि states के farm है तो states के farm में maximum जो है आप जोन को एक सा exam है फ्राइडे को एक जारा बज़े से लेके exam चलेगा वो चलेगा दो बज़ के 20 मिनट तक यहाँ पे देखिए examination time आपको 20 minutes बढ़ाया गया है examination time आपको जो है 20 minutes बढ़ाया गया है पूरा need के criteria के basis पे exam कर दिया गया है need में भी 200 questions आते है तो यहाँ पे आपको जो time मिलेगा वो मिलेगा 3 घंटे 20 minutes आपको 11 बज़े से 12 बज़े 12 बज़े से 1 बज़े 1 बज़े से 2 बज़े 2 बज़े से 2 बज़े के 20 minutes यहाँ पे total आपको 20 minutes दिये जाते हैं examination के लिए तो काफी अच्छी information है साड़े 3 घंटे आपको time मिलना है 3 घंटे 20 minutes मिलना है examination के लिए जो अच्छी information यह है कि paper जो है वो by language हो रहा by language में paper हो रहा काफी ज़्यादा important यह हो जाता है जो UP के candidate है जो English समझने में जिनको थोड़ी सी problem होती आला कि English समझने में problem नहीं होनी चाहिए क्योंकि college में आप आएंगे तो आपको English ही पढ़ना पड़ेगा मतलब English में ही पढ़ना पड़ेगा इसलिए English समझने में आपको problem नहीं होनी चाहिए इसके बाद जो यहाँ पे multiple choice question आपको दोसों देखने को बिलेंगे वो होगा वो होगा ओमार बेज़ड ही होगा मतलब आपको pen paper बेज़ड ही होगा आपको जो है circle करना पड़ेगा इसलिए आप practice कर लीजिए total number आप questions जो है वो 200 आ रहे हैं कोई negative marking नहीं है एक question एक number content करेगा कोई negative marking नहीं है Hindi English दोनों मिक्जाम होगा slavers यहाँ पर थोड़ा देखेंगे slavers में भी फिर बदल किया गया है nursing aptitude 20% आ रहे है physics 20% आ रही है chemistry 20% आ रही है bio 20% आ रही है English 20% आ रही है intermediate लिखा गया है लेकिन intermediate पर focus नहीं करेंगे 11th का भी आता है 12th का भी आता है इसलिए 11th 12 दोनों का आता है intermediate पर focus यहाँ पर नहीं करेंगे यहाँ पर GK का portion हटा दिया गया है इसलिए आपको टेंसल लेने की ज़रूरत नहीं है nursing aptitude simple होता है nursing aptitude से ना घर बढ़ा है यह चीज़ें आपको पता ही होती nursing कितने साल का होता nursing के बाद क्या कर सकते है nursing को हिंदिय में क्या करते है यही चीज़ें जो है nursing aptitude में पूछता है minimum qualification आपको admission लेने के लिए private college में भी जो होना चाहिए 50% time होना चाहिए general PWD के लिए 45% होना चाहिए OVCST के लिए 40% होना चाहिए exam nation में reporting time है 9am है 9am से आप जो है report कर सकते हैं और entry जो है वो 10 बजे के बाद नहीं होगी यह strict तोर पे follow होता हर साल follow होता है और पिछली साल भी कई candidate थे जिनकी entry नहीं हो पाई थी और exam से वन्चित हो गए थे यह strict follow होता no entry at the exam nation center will be allowed after 10am 10am है तो 10am ही यह होगा इसलिए जो है exam nation center पे आप पहले पहुच जाएंगे हला कि application farm fill होना आज से start हो गया है application farm fill करते हुए आप पढ़ाई continue करते रहें NCRT पे focus करें NCRT के लावा इधर उधर चीज़ें पे focus ना करें बाकी 2021, 22, 23 main exam का question paper हमारे channel पे है उसको आप जाके देख सकते हैं वहाँ आपने upload किया है 22, 22 का तो अभी upload किया था 21 का 2022 में upload किया था तो यह चीज़े हैं आप इसको कल लिजे और preparation को continue करिए क्योंकि application farm जो है अब आपका इंतजार खतम हो गया है Instagram, Telegram, Link है description box उसको भी आप जाइन कर सकते हैं कोई भी doubts हो comment box में comment करिए reply आपका किया जाएगा मिलते हैं नेक्स वीडियो ने update के साथ जाएं